आम शी किष्णाई नमे अथ शीमत भागवत गीता राज विद्या राज गुहाई ओग नामक नवम अध्याई शी भगवान बोले तुझ दोश रहत भक्त के लिए इस परम गौपनिय विज्ञान सहत ग्यान को पुने भली घांती कहूंगा जिसको जानकर तू दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा यह विज्ञान सहत ग्यान सब विद्याओं का राजा सब गौपनियों का राजा अतिक वित्र अति उत्तम प्रत्यक्ष फलवाला धरम युक्त साधन करने में बड़ा सुगम और अविनाशी है हे प्रंतप इस प्युक्त धरम में शद्दा रहत पूरश मुझको नाप्राप्त होकर भृत्यू रूप संसार चक्र में भ्रहमन करते रहती है मुझ निराकार परमात्मा से यह सब जगत जल से वर्फ के स्द्रिश्य परिपूर्ण है और सब भूत मेरे अंत्रगत संकल्प के अधार स्थित हैं किन्तु वास्तव में मैं उनमें स्थित नहीं हूँ वे सब भूत मुझ में स्थित नहीं है किन्तु मेरी इश्रे योग शक्ती को देख कि भूतों का धार्ण पोशन करने वाला और भूतों को तुपन करने वाला भी मेरा आत्मा वास्त में भूतों में स्थित नहीं है जैसे आकाश से तुपन सरवत्र विच्रन करने वाला महान वायू सदा आकाश में हिस्तित है वैसे ही मेरे संकल्प द्वारा उतुपन होने से संपुर्न भूत मुझमें हिस्तित है ऐसा जान हे अर्जुन कल्पों के अंत में सब भूत मेरी परकिर्टी को प्राप्त होते हैं अर्थात परकिर्टी में लीन होते हैं और कल्पों के आदी में उनको मैं फिर रचता हूँ अपनी परकिर्टी को अंगिकार करके सभाव के बल से परतंत्र हुए संपूर्ण भूसमदाय को बार बार उनके कर्मों के अनुसार रचता हूँ हे अर्जुन उन कर्मों में आस्किती रहत और उदासान के सद्रिश्य सित्मुझ परमात्मा को वह करम नहीं बांधते हे अर्जुन मुझ अदिश्ठाता के साकाश से परकिर्टी चराचर सहत सर्व जगत को रच्ती है और इस हे तू से ही यह संसार चक्र घूम रहा है मेरे परमभाव को ना जानने वाले मूड लोग मनुश्य का श्रीरधार्न करने वाले मुझ संपूर्ण भूतों के महान इश्वर को तुछ समयते हैं अर्थात अपनी योग माया से संसार के उध़ार के लिए मनुश्य रूप में विचरते हुए मुझ परमेश्वर को साधारन मनुश्य मानते हैं वह व्यर्थ आशा, व्यर्थ करम और व्यर्थ ज्यान वाले विक्षित चित ज्यानी जनरक्ष सी आसुरी और मुहनी परकिर्टी को ही धार्न किये रहते हैं प्रंतु हे कुंती पुत्र देवी परकिर्टी के अश्रित महात्मा जन मुझको सब भूतों का सनातन कारण और नाश रहत अक्ष सरूप जान कर अनन्य मन से युक्त होकर निरंतर भजती हैं वह दिरण निश्चे वाले भगत जन रंतर मेरे नाम और गुणों का कीतन करते हुए तथा मेरी प्राप्ती के लिए यतन करते हुए और मुझको बार-बार परणाम करते हुए सदा मेरे ध्यान में युक्त होकर अनन्य प्रेम से मेरी उपासना करती हैं दूसरे ज्यान योगी मुझ निर्गुन निराकार ब्रह्मा का ज्यान यग्य के द्वारा अभिन्य भाव से पूजन करते हुए भी मेरी उपासना करते हैं और दूसरे मनुष्ये बहुत परकार सिस्थित्त मुझ विराण सरूर्प मेश्वर की पृतिक भाव से उपासना क करते हैं कृतू मैं ही हूँ यग्य मैं ही हूँ सदा धार्न करने वाला कर्मों के फल को देने वाला पिता माता पिता मा जानने योग्य पवित्रम का आर्थ था रिगवेद सामवेद और यजुरवेद भी मैं ही हूँ प्राप्त होने योग्य परमधाम भर्न पोशन करने वाला सबका स्वामी शुब शुब को देखने वाला सबका वास्थान शर्न लेने योग्य प्रित्यपकार ना चहकर हित करने वाला सबकी उत्पर्ति प्रले का हेतु सिती का आधार निधान और अविनाशी कार्ण भी मैं ही हूँ मैं ही सूर्य से तपता हूँ वर्षा का कर्षन करता हूँ और उसे बरसाता हूँ हे अर्जुन मैं ही अम्रित और मृत्यूं हूँ और सत्वी मैं ही हूँ तीनों वेदों में विधान किये हुए साकाम कर्मों को करने वाले सोम रस को पीने वाले पाप रहत पूरिश मुझे को यग्यं के द्वारा पूझ कर स्वर्ग की प्राप्ती चाहती है वह पूरश अपने पुन्यों के फलसरूप स्वर्ग लोग को प्राप्त होकर स्वर्ग में दिवे देवताओं के भोगों को भोगते हैं वह उस विशाल स्वर्ग लोग को भोग कर पुने कशीन होने पर मृत्यू लोग को प्राप्त होते हैं उस प्रकार स्वर्ग के साधन रूप तीनों वेदों में कहे हुए साकाम करम का आश्रे लेने वाले और भोगों की कामना वाले पुरश बार बार आवा गमन को प्राब्त होते हैं अर्थात पुन्य के परभाव से स्वर्ग में जाती हैं और पुन्यक शीन होने पर मृत्यों में आते हैं जो अन्य प्रेमी भगत जन मुझे परमेश्वर को निरंतर चिंतन करते हुए निश्काम भाग से भजते हैं उन नित्य निरंतर मेरा चिंतन करने वाले पुर्शों का योग शेम मैं स्वैम प्रापत कर देता हूं हे अरजुन यदपी शद्दा से युक्त जो साकाम भगत दूसरे देवताओं को पूजते हैं वह भी मुझको ही पूजते हैं किन्तु उनका वह पूजन अविधी पूर्वकर थात अज्ञान पूर्वक है क्यूंकि संपून यग्यों का भगता और स्वामी भी मैं ही हूँ प्रंतु वह मुझ परमेश्वर को तत से नहीं जानते इसी से गेते हैं अरथात पुनर जनम को प्राप्त होते हैं देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं पित्रों को पूजने वाले पित्रों को प्राप्त होते हैं और मेरा पूजन करने वाले भगत मुझको ही प्राप्त होते हैं इसलिए मेरे भगतों का पुनर जनम नहीं होता जो कोई भगत मेरे लिए प्रेम से पत्र पुष्प फल जलादी अरपन करता है उस शुद्ध बुध्धी निश्काम प्रेमी भगत का प्रेम पूर्वक अरपन किया हुआ वह पत्र पुष्पादी मैं सगुन रूप से प्रग खाता हूं हे अर्जुन तू जो कर्म करता है जो खाता है जो भवन करता है जो दान देता है और जो तप करता है वह सब मेरे अर्पन कर इस परकार जिसमें समस्त करम मुझे भगवान की अर्पन होती हैं ऐसे सन्यास योग से युक्त चित वाला तु शुब शुब फल रूप करम बंदन से मुक्त हो जाएगा और उनसे मुक्त होकर मुझको ही प्राप्त होगा मैं सब भूतों में संभाव से व्यापक हूँ ना कोई मेरा प्रिये है और ना प्रिये है प्रंतु जो भग्त मुझको प्रेम से भजते हैं वह मुझ में हैं और मैं भी उनमें प्रत्यक्ष प्रगट हूँ यदि कोई अतिशे दुराचारी भी अन्य भाव से मेरा भग्त होकर मुझको भजता है तो वह सादू ही मानने योग्य है क्योंकि वह यथार्थ निश्चे वाला है अर्थात उसने भली भांती निश्चे कर लिया है कि परमेश्वर के भजन के समान अन्य कुछ भी नहीं है वह शिग ही प्रमात्मा और धर्मात्मा हो जाता है और सदा रहने वाली परमशान्ती को प्राप्त होता है हे अर्जुन तु निश्चे पूर्वक सत्य जान की मेरा भगत नश्ट नहीं होता हे अर्जुन स्त्री वैश्य शुद्र तथा पाप योनी चंडालादी जो कोई भी हो वेह भी मेरी शर्ण होकर परमगती को ही प्राप्त होती है फिर इसमें कहना ही क्या है जो पुन्यशील ब्राह्मन तथा राज रिशी भगत जन मेरी शर्ण होकर परमगती को प्राप्त होती है इसलिए तु सुख रहतर शन भंगुर इस मनुश्य श्रीर को प्राप्त होकर ननतर मेरा ही भजन कर मुझे में मन वाला हो मेरा भगत बन मेरा पूजन करने वाला हो और मुझे को परनाम कर इस परकार आत्मा को मुझे में नियुक्त करके मेरे पाराइन होकर तु मुझे को ही प्राप्त होगा ओम तस दीशी मद भागवत गीता सूप निशिसू ब्रह्म विद्या योग शास्त्रे शी किषन अर्जुन समवादे राज विद्या राज भिहा योग नामकर नवम अध्याए समाप्त नमा